नमस्कार मैं आपका अपना सुमित प्रताप सिंग स्वागत करता हूं आपके अपने परवार एव हम इंडिया के नमर आजरी कल्चर प्रॉपर्टी से यूटुब जैनल R.S. प्रॉपर्टी इंडिया में जैसा कि आप जानते हैं RS properties प्रत्य एक परकार की property को खरीदने का और sale कराने का काम बगो भी करता है तो आपके पास संपूर भारत में कहीं भी कोई भी property है जैसे आप sale करना चाहते हैं या खरीदना चाहते हैं तो इसकीन पर देख रहे हैं मॉबाइल नमर पर call, एबम, whatsapp आप कर सकते हैं आज की जो property है वो आप सामने देख रहे होंगे काफी अच्छी property आपको नजर आ रही होगी ये जो property है सामने वो विकाओ है काफी अच्छा खासा front है इस property का सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्राम के बारे में नंगला महादेव नंगला महादेव जमीन से कुल एक किलोमेटर की दूरी पर है जिस गाओं में ये जमीन लगती है इसकी अगर हम ब्लॉक की बात करें तो सतौली इसका ब्लॉक रहने वाला है भूमी से कुल एक किलोमेटर की दूरी पर अगर हम तैसील की बात करें तो यह आपका अथमादपुर जमीन से कुल 2 Km की दूरी पर और डिस्टिक की बात करें तो आपका आगरा जमीन से कुल 25 Km की दूरी पर आपको मिल जाता है इसके इन पर देख रही प्रॉपरटी जो आपको नजर आ रही है यह जो property है वो आपकी plotting वाली property रहने वाली है जो की विकाओ है अगर बात करें इसकी तो टूंडला की तो टूंडला का यहां से जो distance है वो 2.5,5 km का distance आपको टूंडला का यहां मिलने वाला है टोटल जमीन का जो आकार है वो आपका 4 बिगा रहेगा अगर इसके कीमत की बात की जाए तो काफी कीमत जो है वो जैनुवन कीमत है यहां प्यालीस लाक रुपए प्रती एक बिगा जमीन मालिक की मांग है रोड की बात करें तो 30 फिट का रोड भूमी से लगता है और हाइवे की बात की जाए तो 1.500 मिटर की दूरी पर आपको हाइवे मिल जाता है अगर हम आगे बात करें जमीन की तो एक ही विक्ती के नाम पर जमीन आपको मिल जाती है जो कि आपके सेड्यूल कास्ट से बिलॉंग करते हैं मतलब S.C. से आगे बात करें अगर फसल की तो भूमी पर प्रती एक परकार की फसल हो जाती है सरसों, गेहू, आलू, बेजर, बाजरा और तिल जैसी सभी परकार की फसल है फ्रंट की बात करें तो 116 फिट का फ्रंट आपको मिल जाता है लाइट की बड़िया कनेक्टिविटी आपको मिल जाती है यहां प्रोपर जमीन पर अगर बात करें वाटर लिवल की तो 120 फिट का वाटर लिवल है पानी का साधन या तैयार नहीं है लेकिन वाटर लिवल आपको 120 फिट का यहां मिल जाता है मार्केट की बात करें तो दो मार्केट आपको मिल जाते हैं पहला आत्मादपूर तो किलो मीटर और टुंडला भाई किलो मिटर की कुल दूरी पर अगर मोवील नमर की बात की जाहे तो RS Prosperties का मोवील नमर आपको सकीन पर नजार आ रहा होगा उस पर आप सीधा RS प्रॉपर्टी से कॉंटेक्ट करके इस प्रॉपर्टी को सिग्र अतिसिग्र खरीच सकते हैं अगर बिसेस्ताओं की बात की जाए तो पासी में आपको FS Medical College एबम हॉस्पीटल मिल जाता है जो जमीन के बहुत नजदीक है उसके पस्चाद आपको डेली बर्ड पबलिक स्कूल बहुमी के बिलकुल नजदीक मिल जाता है चौधरी मुलतान सिंग जो कॉलेज है वो आपको मिल जाता है सतकार मेरिज होम मिल जाता है बहुमी के नजदीक हर्दयाल कूल्ड मिल जाता है आपको गुर गोरक नात ढावा मिल जाता है आपको भूमी के बिलकुल नजदीग साथ इसाथ एक पेट्रॉल पम्प भी आपको यहां जमीन के बिलकुल नजदीग मिल जाता है आगे बात करें अगर तो जमीन जो है वो आवादी से कुल एक सो 50 मीटर की दूरी पर आपको यहां देखा जाए तो आवादी है लेकिन प्रॉपर आवादी आपको 500 मीटर की दूरी पर मिल जाएगी अगर बसे स्टेंड की बात की जाए तो रोडवेज वसेस बगराज जो है वो प्रॉपर आपको National Highway पर मिल जाती है जो कि भूमी से कुल 150 मीटर की दूरी पर है National Highway से 150 मीटर की दूरी पर प्लोटिंग वाली ये जमीन विका हुए क्योंकि पास में ही प्लोटिंग हो भी रखी है तो location काफी better आपको यहां मिलने वाली है अगर हम बात करते हैं railway station की तो 4 km दूर टूंडला पर आपको railway station मिल जाएगा उसके पसद आपको मिटावली पर दूसरा railway station यहां 4 km की दूरी पर ही मिल जाता है हिंदू आवादी प्रतिसत की बात की जाए तो आपको 95% हिंदू आवादी प्रतिसत यहां मिल जाएगी और जाती बिजेस में आपके राजपूत, बगेर, जाटव जैसे सभी जाती धर्म के वेक्ति यहां निवास करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और वीडियो को जितना आप सेयर करते हैं उससे कई ज्यादा प्यार दीजे और इसको हमेशा की तरह आगे सेयर कर दीजे तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राब कर लें वीडियो को पहली बार दिख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस कर लिजे क्योंकि संपूर भारत की सबसे कम कीमत वाली सस्ती जमीने आपको मिलेंगी सिर्फ हमारे चैनल RS Properties इंडिया पर तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में जी, राधे क्रिशना